तो बहुत सारे बच्चों से बात करने के बाद पता चला कि जो internal exam में चैप्टर आ रहे हैं, तो बोला टीचर्स ने तो हमें करा दिया, लेकिन आ, समझ में आया नहीं आया वो सेकेंडरी मैटर है, फटाफट हमें करा दिया। अब हमारा internal exam है, अब हम क्या करें समझ में नहीं आ रहा, ये चैप्टर आ रहा है तो इन चैप्टरों की हमें सारी क्लासेस जल्दी से जल्दी अगर प्रोवाइड हो जाए तो हमारा internal exam अच्छा चला जाए, रेगुलर कॉलेज जो बच्चे हैं। तो बड़ी सीधी सी बात है, सबसे पहले मैं internal exam की बात करने वाला हूं अभी पहले, और पुराने डाउट का कोई डिस्कशन नहीं। पहले internal exam के internal exam में मैंने पूरा चैप्टर ही ले लिया कि जिसका भी जो आ रहा होगा इंटरनल में उसमें से सिर्फ वो टॉपिक इंपॉर्टेंट है जिसे आप करके जाएंगे। और क्योंकि कॉलेज के अंदर बताया गया जस्ट लाइक के ओवरहेड करो, अब भैया ओवरहेड में इतनी सारी चीज़ें हैं, क्या क्या करना है, क्या इंपॉर्टेंट है, तो मैं इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ जिसके ऊपर फोकस्ड होके वीडियोस में से करना है। नहीं, एसओएल में कोई इंटरनल नहीं है, सिर्फ और सिर्फ ये रेगुलर कॉलेज वाले बच्चों का है। एसओएल का इंटरनल अब नए वाले सिलेबस में आया, आपका नहीं है। क्लियर? तो चलिए डायरेक्ट एग्जाम होगा एसओएल वालों का। तो सर अभी मैं सबसे पहले internal exam की बात कर रहा हूँ कॉलेज का, रेगुलर कॉलेज वाले बच्चों का। हमारे कुछ ये पूरा कॉस्ट का ना एक सिलेबस है जो मैंने यहाँ सामने लिखा हुआ है, ये पूरे कॉस्ट का सिलेबस है आपका एक तरीके से, और इसके अंदर क्या क्या चैप्टर्स आएंगे मैं सारे डिस्कशन कर लेता हूँ, आप उसी के हिसाब से प्रिपरेशन करके जाइए। कॉस्ट शीट जो है आपका, कॉस्ट शीट में से आपको कैलकुलेट कैलकुलेट करना होगा प्रॉफिट, यानी नॉर्मल कॉस्ट शीट। और सर इस कॉस्ट शीट में क्वेश्चन आने की बहुत बहुत चांसेस है, और इसका सिलेबस थोड़ा रिवाइज है, थोड़ा क्या जितना हमने किया है वो था। इसके अंदर न्यू फॉर्मेट बनेंगे, न्यू फॉर्मेट जो कि हमारा कॉस्टिंग स्टैंडर्ड है उसके अकॉर्डिंग न्यू फॉर्मेट बनेगा। थोड़ा सा मॉड्यूल है, ये मैं कराऊंगा, ये मैं कराऊंगा। तो इसमें से कॉस्ट शीट करना है, जिसका मटेरियल है, मटेरियल में से तीन टॉपिक बनते हैं। वैसे तो हम आज स्टार्ट कर रहे हैं, लेकिन कुछ बच्चों का इंटरनल हो सकता है, तो जिन बच्चों का इंटरनल है वो मुझे बता देंगे कि मेरा इस चैप्टर का इंटरनल है। कुछ बच्चों ने बता भी दिया है मुझे, तो उसके अकॉर्डिंगली उनके फोल्डर में वीडियो को मैनेज करा दिया जाएगा। तो सर मटेरियल में क्या आएगा सर, सबसे पहले आपका ईओक्यू और लेवल, पहला ईओक्यू है, दूसरा level of inventory, level of और उसके बाद आपका स्टोर लेजर। सर इसमें से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है आपका? सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये वाला सेक्शन रहता है। चलिए इसको ऐसे लिख कर देते हैं। सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट रहता है ना वो ये वाला सेक्शन रहता है, ये level of inventory, maximum minimum, और एक ये सेक्शन जिसमें से इंटरनल में आने के चांसेस है। और मटेरियल चैप्टर मैं समझता हूँ हर एक कॉलेज का एक हाईली रिकमेंडेड चैप्टर होगा जिसके अंदर से इंटरनल में पूछा ही पूछा जाएगा। इनफैक्ट इंटरनल नहीं फाइनल में भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो चैप्टर हम आज स्टार्ट भी करेंगे, है ना। इसके बाद सर लेबर, लेबर की हम बात करें तो लेबर में दो ही चीज है। एक आपका बोनस प्लान है जिसे हम कह लेते हैं, या एक तो टर्नओवर रेट है, टर्नओवर रेट है, और सर एक जो है ना, एक है आपका स्कीम है, बोनस स्कीम, जिसके अंदर हेल्से है, रोमन है, मेरिक है, तो इस तरीके का स्कीम है। तो मैंने टर्नओवर वाला भी कराया हुआ है पेपर में, मैं आज ही वीडियो को अलग करके अपलोड कर दूंगा आपके कंटेंट में, डोंट वरी। एक स्टूडेंट भी थी, दो तीन स्टूडेंट का क्वेरी आया सर कर दो हमारा एग्जाम है, तो मैं आज प्रॉपर सेपरेट कर दूंगा, क्योंकि मैं सोच ही रहा था एक बार सभी बच्चों को बता दूं फिर अलग कर देंगे। और जो इस टॉपिक में से अगर बाई चांस आपको नहीं मिल रहा होगा तो मैं फ्रेश होली तक रिकॉर्ड करके डाल दूंगा आपके लिए। अब ओवरहेड की बात करें सर, ओवरहेड बहुत बड़ा चैप्टर है सर। ओवरहेड ओवरहेड एक बहुत बड़ा चैप्टर है। ओवरहेड में क्या क्या है सर? एक है हमारा जनरल ओवरहेड। सर ये जो जनरल ओवरहेड है ना, ये थ्योरी है। एक इसके अंदर आता है हमारा ओवरहेड डिस्ट्रीब्यूशन, ओवरहेड डिस्ट्रीब्यूशन, और एक इसी में आता है हमारा ओवरहेड रेट, जिसमें से machine hour rates, machine hour rate. तो इसमें से जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मैक्सिमम टाइम तक पूछा जाता है ये दोनों पॉइंट्स हैं जिसमें से पूछा जाता है हमारा। और मैं सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसको मानूंगा मशीन आवर रेट जो पूछा जाता है। तो जिन बच्चों के पास नहीं है तो वीडियो बता दीजिएगा आप, जो आपको एक नंबर दे रखा है उस नंबर पे आप मैसेज करिए, आपको मिल जाएगा वो रिकॉर्डेड फॉर्मेट में, रिकॉर्डेड मिलेगा। और हम बाद में जब करेंगे तो इन डिटेल तो करने ही वाले हैं। कॉन्ट्रैक्ट में से Sir simple contract account, simple contract account ये तो करा ही है हमने, सिंपल कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। एक मैंने इसमें बड़े मुश्किल मुश्किल भी क्वेश्चन किए कि बैलेंस शीट कैसे बनाए जाएंगे, और फिर इसके अंदर हमने वो भी किया, क्या कहते हैं, एस्टिमेटिक कॉस्टिंग, कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग। तो उन सब चीज़ों पे थोड़ा सा कम फोकस्ड करके सिंपल कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट को करिए, इसी में से सवाल पूछा जाता है। प्रोसेस में से सर, प्रोसेस में से क्या आएगा? प्रोसेस में दो मेथड्स हैं, एक है सिंपल, एक है इक्विवेलेंट। इक्विवेलेंट एक इक्विवेलेंट मेथड है, एक सिंपल है और एक इक्विवेलेंट मेथड है। तो सर इसमें से जो हाईली रिकमेंडेड चांसेस है आने का वो ये है। ऐसा नहीं कह रहा कि सिंपल नहीं आता, इसमें से ये टॉपिक आता है। मेरा कहना है कि भैया ऐसा भी पॉसिबल हो सकता है किसी के टीचर ने बोला हो कि मटेरियल लेबर ओवरहेड लेंगे, तो इनमें से ये टॉपिक उठा के पढ़ें बस ज़्यादा से ज़्यादा। कोई बोल रहा है सर हमारे कॉलेज में बोलता है मटेरियल लेंगे ओवरहेड कॉन्ट्रैक्ट, तो इस तरीके से टॉपिक उठा के पढ़ना है। मैं सभी में से क्या इंपॉर्टेंट है जो पढ़ना चाहिए वो मैं बता रहा हूँ। रिकंसलेशन में, हालांकि रिकंसलेशन अभी फिनिश किया है जिन बच्चों ने, जो पुराने बच्चे थे उन्होंने अभी रिकंसलेशन फिनिश किया, बाकी इसमें से आपको प्रॉफिट एंड लॉस गिवन होगा, प्रॉफिट एंड लॉस गिवन हो सकता है, और आपको प्रिपेयर करना होगा कॉस्ट शीट, प्रिपेयर करना होगा कॉस्ट शीट, और साथ के साथ सर आपको रिकंसिलेशन करना होगा। हमने ढेर सारे क्वेश्चन किए, इसमें से जो इंपॉर्टेंट मैक्सिमम होता है ना वो वाला पॉइंट है जिसके अंदर के आपका कांस्टेंट कॉस्ट होता है। सर कांस्टेंट कॉस्ट कौन सा होता है? याद होगा वो सत्ताईस हजार वाला एग्जाम्पल एक्चुअल बेसिस और दूसरे बेसिस पे जिसमें से तेरह हजार निकाल रहे थे बार बार, तो उस टाइप का क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है जो कि पूछा जाता है। सर सर्विस कॉस्ट में, सर सर्विस कॉस्ट में क्या आएगा? इसमें पर तीन टाइप बनते हैं इसमें सर, इसमें भी तीन टाइप बनते हैं। एक बनता है हमारा कमर्शियल टन किलोमीटर, टन किलोमीटर, और एक बनता है हमारा कमर्शियल टन किलोमीटर के बाद आ, क्या बनता है, क्या बनता है, एक बनता है पैसेंजर पर किलोमीटर। पैसेंजर थोड़ा स्पेस कम है, पर किलोमीटर। तो इसमें से इंपॉर्टेंट पूछोगे तो जिसमें पैसेंजर वाला होता है ना वो इंपॉर्टेंट है, कमर्शियल वाला तो बड़ा छोटा सा टॉपिक है। तो ये ओवरऑल आप देखोगे तो जिसको चैप्टर देखो, ऑब्वियस सी बात है इंटरनल आ रहा है तो पूरा चैप्टर आएगा तभी आप इंटरनल दे सकते हो। तो ये पूरे के पूरे मैंने सिलेबस का एक निचोड़ बता दिया। अब इसी में से आपके जो है इंटरनल बनते हैं टॉपिक्स में से जो मुझे बताना था। अब जिसका जो जो टॉपिक आ रहा है तो वो उस पर फोकस करे, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ने स्केयर हो रहे थे, सर लेबर नहीं कराया, लेबर टेंशन है। भाई लेबर के अंदर बहुत छोटा सा कॉन्सेप्ट है, बहुत बड़ा चैप्टर नहीं। अब मैं ये भी बता देता हूँ कौन सा बड़ा चैप्टर है और कौन सा इतना सा चैप्टर है। तो सर इसके अंदर अगर देखो ना आप ध्यान से, इसके अंदर अगर आप देखते हो तो ये बहुत छोटा सा चैप्टर है। जो छोटा चैप्टर है ना उसके आगे स्मॉल लगा देते हैं एस। ये भी छोटा चैप्टर है, स्मॉल, छोटा इसलिए कह रहा हूं कि ये सिंपल है। लेबर भी छोटा है, ये तो बहुत छोटा है, डबल एस लगा दिया लो। ओवरहेड बड़ा चैप्टर है सर, बड़ा चैप्टर है, ये बिग चैप्टर है, ये इसके अंदर टाइम कंज्यूम होगा। और एक बात ध्यान रखना, जिनका ओवरहेड और सर्विस कॉस्ट आ रहा हो ना, तो ये वाला चैप्टर और ये वाला चैप्टर एक साथ करना, क्योंकि दोनों बिल्कुल सिमिलर ही है, कोई चेंजेस नहीं है, थोड़े थोड़े चेंजेस होंगे। कॉन्ट्रैक्ट सर ये बिल्कुल स्मॉल सा चैप्टर है। सर प्रोसेस अकाउंट इसके अंदर बिग चैप्टर बोलूंगा मैं इसे, बिग चैप्टर, ये थोड़ा बड़ा चैप्टर है, इसके अंदर थोड़ा दिमाग ज्यादा लगता है। ये भी आपका सिंपल सा चैप्टर है, मतलब ज्यादा बड़ा नहीं है। तो ओवरऑल देखा जाए तो कॉस्टिंग का सिलेबस भी हमारा इतना ज्यादा नहीं होता है, लेकिन हाँ टेक्निकल पूरा होता है, ये कहूंगा। तो होपफुली आपको समझ में आएगा। सर एक बार रिपीट कर दीजिए, मैंने लेट ज्वाइन किया है, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने सिर्फ और सिर्फ बताया है कि what about the internal exam, क्या क्या आएगा एग्जाम के अंदर। आपको ये वीडियो भी इंस्टेंट अभी क्लास खत्म होते ही मैं पहले अपलोड मारूंगा इसको, ठीक है। सर रिकंसिलेशन चैप्टर कंप्लीट, पुराने बच्चों का कंप्लीट हो गया, नए बच्चों का अभी नहीं हुआ, वो रिकॉर्डिंग से करेंगे। क्या हो गया ये? अभी हैंड रेज का किसी भी बच्चे का मैं डाउट सेशन नहीं लूंगा हैंड रेज का, क्योंकि फिर वो एक हैंड रेज लेंगे फिर काफी बच्चों के आएंगे। आप चैट में लिख दीजिए अभिषेक, आपका चैट का मैं पढ़ के अभी बता देता हूँ। बताया भी है सर रिकंसिलेशन चैप्टर कंप्लीट, बस यस कंप्लीट हो गया, अगर आप पुराने हैं पढ़ रहे हैं तो उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। सर मटेरियल वाले चैप्टर कब तक हो जाएगा? मटेरियल वाले चैप्टर में देखो एक आज की क्लास है और एक अगली क्लास, तीन क्लास का चैप्टर मान के चलो तीन क्लास में हो जाएगा आपका ये चैप्टर। और जिनका जो है सर पूरे दिन आ, का डेट डाटा क्लास के लिए बचाना पड़ता है, कुछ करो अपडेट।
ऐप नए ऐप अपडेट हो गए हैं, बस आप मान के चलो होली जाने दो, होली के बाद आप सभी को नए ऐप पे स्विच कर दिया जाएगा और इनफैक्ट बहुत जल्दी स्विच कर देंगे, जहां डेटा कंजम्पशन की प्रॉब्लम ख़त्म, आपको मल्टीपल दो जगह पे चलाने दिया जाएगा कुछ दिनों तक, जहां आप इजीली कर पाएँ, ठीक है ना। डेटा का बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, मैं मानता हूं, एग्री करता हूं, इसे मैंने शॉर्ट आउट कर दिया है। और नए ऐप पे जाएंगे आप तो नए ऐप पे मिल जाएगा। अभी नए ऐप किस तरीके से, अभी वो थोड़ा सा डेवलपिंग, डेवलपिंग, मैं पूरा डेवलपिंग फेस करके मैं सोच रहा हूँ कि जिन बच्चों को प्रॉब्लम हो रहा है ना, ऐप तो डेवलप होता रहेगा, आपको कंटेंट वहाँ पे प्रोवाइड कर दिया जाए। तो होली के बाद मैं सबसे पहले यही काम करने वाला हूँ। हो सकता है मैं कल ही सभी का नंबर रजिस्टर, वहाँ पे कुछ नहीं करना, आपको लिंक दे दिया जाएगा, बस जस्ट आपको वहाँ पे जाके लॉगिन पासवर्ड करना है और परचेज के अंदर जाएंगे और आपको दिख जाएगा आपका कोर्स। अभिषेक कश्यप सर, आपने मटेरियल चैप्टर पहले कराया है, उसका क्या करना है? उस चैप्टर जो पहले करा भी हो किसी बच्चे ने मटेरियल, तो दिमाग से उसे हटा दीजिए। मैं बिल्कुल शुरू से, और मैं मान के चल रहा हूँ आपको मटेरियल में कुछ आता ही नहीं, इस तरीके से करने वाले हैं, ठीक है। आ, जो चैप्टर हो गए आप अपनी रिक्वायरमेंट बता दीजिएगा कि कौन-कौन से चैप्टर चाहिए आपको। जिन बच्चों को, जो नए बच्चे फ्रेश बच्चे ज्वाइन हुए हैं वो बता दीजिएगा। नंबर मैंने दे रखा है। अगेन आपको how to take doubt class में जाइएगा, वहाँ दो कॉन्टैक्ट नंबर है, आप बताते जाइए, आपके फोल्डर में वो वीडियो अपलोड होता जाएगा अकॉर्डिंगली, ठीक है ना। तो चलिए सर, ज़्यादा समय ना लेते हुए इस टॉपिक के ऊपर हम आ जाते हैं अब नए चैप्टर के ऊपर और मन लगा के पढ़ेंगे नए चैप्टर को।